नमस्कार बच्चों, आज हम कक्षा 10 एक्सरसाइज 6.3 का प्रश्न एक करने जा रहे हैं। इसका प्रथम भाग देखिए। बताइए कि दिए गए त्रिभुजों में से कौन से युग्म समरूप हैं? उस समरूपता कसौटी को लिखिए जिसका प्रयोग आपने किया है तथा समरूप त्रिभुजों को सांकेतिक रूप में व्यक्त कीजिए। तो सबसे पहले तो हमें ये देखना है कि ये दो त्रिभुज समरूप हैं या नहीं है। तो आइए देखते हैं। देखिए बच्चों, यह त्रिभुज ए बी सी और ये त्रिभुज है पी क्यू आर। कोण ए है 60 डिग्री, कोण पी है 60 डिग्री के बराबर। कोण बी है 80 डिग्री और कोण क्यू भी है 80 डिग्री। कोण बी बराबर कोण क्यू बराबर 80 डिग्री, इसे ऐसे भी लिखा जाता है। ठीक है बच्चों, तीसरा देखने की हमें जरूरत ही नहीं, क्योंकि जब हमने समरूपता कसौटियां की थी तो हमने कहा था दो कोण बराबर होंगे तो तीसरा अपने आप ही बराबर होगा। देखिए आप देख भी पा रहे हैं, तीसरा 40 40 डिग्री, तीनों कोण, दोनों कोण बराबर हैं। तो दो कोण इस त्रिभुज के संगत इस त्रिभुज के दो कोणों के दो संगत कोणों के बराबर हैं। तो इसका मतलब बताइए कि दिए गए त्रिभुजों में से कौन से युग्म समरूप हैं? यह युग्म समरूप है। और उस समरूपता कसौटी को लिखे जिसका प्रयोग आपने किया है। तो देखिए हम लिखेंगे दो कोणों की मदद से किया है तो हम लिखेंगे ए ए समरूपता कसौटी। ए ए समरूपता कसौटी के अनुसार त्रिभुज ए बी सी, और इन्होंने कहा है समरूप त्रिभुजों को सांकेतिक रूप में लिखिए, ये है संकेत समरूप का, इस प्रकार से, इस प्रकार से यह समरूप होगा त्रिभुज पी क्यू आर के। तो यह हमारा पहले प्रश्न का पहला भाग हल हो गया है। इसमें हमने देखा कि ये दोनों त्रिभुज एक दूसरे के समरूप हैं। आशा करता हूं यह भाग आपको अच्छे से समझ आया होगा। इस प्रश्नावली के, इस प्रश्न के बाकी भागों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वहां पर बाकी वीडियोस देखकर बाकी प्रश्नों को अच्छे से समझ सकते हैं। धन्यवाद बच्चों।